दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं एक ऐसा Business Idea आपको बताने वाला हूं जो आप 10 से लेकर पंद्रह हज़ार रुपये तक से स्टार्ट कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको भी इतना इन्वेस्ट करके बिजनेस करना है तो आपको इस वीडियो को लास्ट तक देखना है, अदरवाइज़ आप इसे स्किप कर सकते हैं। मैं अभी आपको स्किप करने को कह रहा हूँ क्योंकि अगर आप 10 से पंद्रह हज़ार रुपये भी नहीं लगा सकते तो आप, मुझे लगता है कि आप कोई भी बिजनेस स्टार्ट नहीं कर सकते। जीरो इन्वेस्टमेंट में बहुत ही कम बिजनेस है जो स्टार्ट करना होता है, अदरवाइज़ कुछ ना कुछ पैसे आपको इन्वेस्ट करना ही होगा अगर आप कोई भी छोटा मोटा बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं। तो आज का जो बिजनेस है वो उन लोगों के लिए है जो मतलब 10 से पंद्रह हज़ार रुपये लगाना चाहता है, या फिर उस टाइप के भी लोग हो सकते हैं जो इनसे ऊपर लगाना चाहता है। तो मिनिमम दस हज़ार रुपये तो उनके पास होने ही चाहिए, तभी आप इस बिज़नेस को स्टार्ट कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप बिजनेस करना चाहते हैं और आप बिजनेस की सोचते हैं और आप सोचते हैं कि मैं किसी के नीचे या फिर किसी के भी नीचे काम नहीं करूं या फिर कोई जॉब नहीं करूं और ख़ुद का एक बिजनेस स्टार्ट करूं जिससे मैं कुछ पैसा कमा सकता हूं। दोस्तों अगर आपको भी 10 से पंद्रह हज़ार रुपये में कोई बिजनेस स्टार्ट करना है तो इस वीडियो में एंड तक बने रहिए। आप सभी को बता दूं कि आप सभी अगर पहली बार मेरी वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, और मैं इसी तरह का Business Idea फिर किराना दुकान से रिलेटेड वीडियोज़ डालता रहता हूँ, तो आप इस चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो Hello Dosto, मेरा नाम है अमन और आप देख रहे हैं Aman business idea YouTube channel. तो यहाँ पर मैं तीन लोगों को रखना चाहता हूँ, जो मतलब पहला होगा जो 10 से पंद्रह हज़ार रुपये इन्वेस्ट करना होगा, दूसरा आदमी को वो रखना चाहता हूँ जो एक से डेढ़ लाख रुपए तक कम से कम लगा सकता है, तीसरा बंदा होगा दोस्तों वो होगा पाँच लाख से ऊपर जो इन्वेस्ट कर सकता है। तो कौन सा वो बिजनेस है जिससे आप कर सकते हैं, हर घर की ज़रूरत है, हर घर में ये यूज़ होता है। अगर आप इसका बिजनेस स्टार्ट कर ले तो, तो आपका ये इस टाइम मतलब जैसे ही आप स्टार्ट करोगे तो आपका चलने ही चलने वाला है। हर घर में यूज़ होता है, ख़त्म होता है, फिर यूज़ होता है। तो वो कौन सा ऐसा बिजनेस है जो आप स्टार्ट कर सकते हैं? मैं आपको यकीन मानिए आपको हंड्रेड परसेंट कह सकता हूँ कि आप इससे सफल ही सफल हो पाओगे अगर आपको सही से जानकारी हो जाए और आप सही से इस बिज़नेस को करते हो। दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ झाड़ू का बिजनेस। जी हाँ दोस्तों, कई तरह की इसमें झाड़ू होती है, नारियल की झाड़ू होती है, फूल झाड़ू होती है, बांस की झाड़ू होती है। जी हाँ गाइज, आप ये सुनकर वीडियो को कट मत कर देना क्योंकि इसका पीछे का राज क्या है, कैसे आपको बेचनी है, 10 से दस हज़ार रुपये लगाकर या पंद्रह हज़ार रुपये लगाकर आप किस तरीके से इससे पैसा कमा सकते हैं। तो मैं बात कर रहा हूँ सबसे पहले जो 10 से पंद्रह हज़ार रुपये लगाकर अपना बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं वो किस लेवल पर स्टार्ट कर सकते हैं। तो दस हज़ार रुपये अगर आप लगा रहे हो तो आप एक रिटेलर बनकर इन झाड़ुओं को बेच सकते हो। आपको होलसेलर या फिर यहाँ पर ये बनती है वहाँ से दस से पंद्रह हज़ार रुपये का माल उठाकर लाना है। अगर आप ये सोच रहे हो कि मैं स्टार्टिंग में मैन्युफैक्चरिंग करने लगूँ या फिर होलसेलर करने लगूँ तो आप ये गलत सोच रहे हो, क्योंकि आपको जब तक बेचना नहीं आएगा आप कोई भी बिजनेस नहीं कर सकते हो। आपको उसमें अनुभव लेना होगा, आपको एक महीना, दो महीना या फिर एक साल लगभग उसमें देना होगा।
आप कोई भी बड़ा बिजनेस करना चाहते हो, कोई भी आप झाड़ू का ही मान लीजिए आप करना चाहते हो, तो आपको स्टार्टिंग में रिटेल से स्टार्ट करना होगा। आपको अनुभव लेना होगा, कहाँ पर बनती है, कैसे आपको बेचना है। बेचने की कला अगर आपके अंदर आ गई तो आप कुछ भी कर सकते हो। सबसे पहले आपको रिटेल रिटेलर बनना है। दस से पंद्रह हज़ार रुपये लगाकर आपको झाड़ू का सभी तरह का माल इकट्ठा कर लेना है। आप होलसेलर से ला सकते हो या फिर मैन्युफैक्चरिंग से ला सकते हो। अगर आप कुछ भी नहीं कर रहे हो ना तो ये ज़रूर आजमा कर लेना, क्योंकि एक झाड़ू पर लगभग पता नहीं कितने रुपए बच सकते हैं। आप दस रुपये भी ले सकते हैं और बीस रुपये भी एक झाड़ू पर ले सकते हैं। मैं लेता हूँ मैं लेता हूँ अपनी दुकान पर। मैं रिटेल का ही बिजनेस करता हूँ, अपनी दुकान पर रखकर बेचता हूँ। अदरवाइज़ आपको कोई दुकान, कोई घर ऐसा मतलब नहीं करना है। आपको डोर टू डोर जो घर में लेडीज़ होती है या फिर घर घर जाकर आपको इन झाड़ुओं को सेल करना है। क्यों करना है? क्योंकि आपको इससे ज़्यादा मुनाफा होगा। अगर आप डोर टू डोर जाते हो तो आपको इससे ज़्यादा मुनाफा होगा। आप एक झाड़ू पर बीस रुपये से ऊपर तक भी ले सकते हो। इसमें बचत कैसे होगी? जैसे ही आप दस हज़ार रुपये का माल लेकर आए, एक झाड़ू पर लगभग बीस रुपये आप बचाते हो, तो आप अगर दिन में पचास सौ, अगर डेढ़ सौ तक झाड़ू बेच देते हो तो आप हिसाब लगा सकते हो एक दिन में आप कितने रुपया आराम से कमा सकते हो। जैसे ही आपके सारे झाड़ू शाम तक बिक जाए, फिर से आपको उसी माल को थोड़ा बहुत बचा के पैसे को उसी में से आपको और माल लेकर आ जाना है और डोर टू डोर सेल करना है। जब तक आपको अनुभव ना हो जाए कैसे आपको सेल करना है, जब तक आपको कोई बड़ा मैन्युफैक्चरिंग नहीं करना है। अब आपको मैन्युफैक्चरिंग का मतलब आपको अनुभव भी हो गया है, अब आप इन्वेस्ट और करना चाहते हैं, आप डेढ़ लाख एक लाख रुपया लगाना चाहते हैं तो आप होलसेलर बन सकते हैं। अब आपको होलसेलर बनना है कैसे? जहाँ से मतलब कोई भी बड़ा होलसेल मैन्युफैक्चरिंग होती है वहाँ से आपको माल लेना है और एक होलसेल की आपको दुकान, शॉप या कोई भी ऐसा एरिया बना लेना है जहाँ से लोग आए और आपसे माल लेकर चले जाए। जब आपको होलसेल का अनुभव हो जाए, आपको पता लग जाए कि हाँ भाई इस तरीके से होलसेल पर कमाई होती है, इस तरीके से अनुभव आपको लग जाए, तब आप मैन्युफैक्चरिंग या फिर कोई भी मशीन लेने की सोचना। अदरवाइज़ कोई भी बिना आइडिया या फिर बिना किसी के अनुभव के आप मशीन मत खरीदना। यूट्यूब पर बहुत सारी ऐसी वीडियोस पड़ी हुई है जो मशीन खरीदने को कहती है, इतने रुपए लगाइए उतने रुपए आप महीनों के कमाओगे, तो वो सब बिना अनुभव, बिना आइडिया, फिर बिना किसी के नहीं सफल हो सकता है। आपको पहले अनुभव लेना होगा, जीरो से स्टार्ट कीजिए, एक एक कदम चलिए। आप एकदम मतलब ऐसा मत कीजिए क्योंकि इसमें आपको घाटा हो सकता है। धीरे धीरे आगे बढ़िए, धीरे धीरे आप का बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं। जब आपको होलसेल का अनुभव हो जाए तब आप मशीन लाना, और मशीन जो होती है वो लगभग पाँच लाख से ऊपर की होती है। और उसमें जब जब आप होलसेल का भी अनुभव हो जाएगा, झाड़ू का सारा कुछ आपको पता चल जाएगा, तब आप मशीन लगाकर भी उसे सेल कर सकते हैं।
तब आप पाँच से लाख रुपए से ऊपर इन्वेस्ट करना इस बिजनेस में। अदरवाइज़ आप दस दस हज़ार या पंद्रह हज़ार रुपये से स्टार्ट कीजिए और कमाई सीखिए किस तरीके से आपको बेचना है, किस तरीके से आपको उससे ही कमाना है और उसे ही उससे ही मतलब आपको बचाना है। दोस्तों कोई भी मशीन कोई भी ऐसा मत करना पहले ही, तो अगर आप कोई भी बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं। दोस्तों ये था दस हज़ार से लेकर दो पाँच लाख दस लाख रुपए तक आप ये बिजनेस कर सकते हैं। आप यकीन मानिए स्टार्टिंग से ही शुरू कर देंगे कमाना, क्योंकि आप डोर टू डोर बेचना जाएंगे, ना कि आपको कोई शॉप या फिर कोई मकान खरीदना है। तो I hope आपको ये बिजनेस समझ आ गया होगा। तो समझ आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और इसी तरह का business idea मैं देता रहता हूँ, तो आप कमेंट करना आपको कैसा लगा। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर कोई और नेक्स्ट वीडियो में।